कि नमस्ते मैं हूं दॉक्टटर प्रिया भावेश इतावार आज हम चर्चा करने वाले है थेस्ट की जिसे कहते हैं टॉर्छ तेस्ट बहुत सारे वह दमपत्ती जिनका गर्भपात हुआ है miscarriage हुआ है उनका torch test किया जाता है और torch test के results को लेके दमपत्ती कई बार बहुत confused रहते हैं बहुत परेशान रहते हैं और सोचते हैं कि उन्हें कोई infection हो गया है आईए जानते हैं कि क्या वाकई में torch test positive होना miscarriage का कारण है और यदि किसी व्यक्ति का torch test positive है तो उसके क्या माइने है उसका interpretation क्या है और उसका clinical importance यानि उसका महिला के शरीर पर क्या आसर पड़ता है तो यदि हम torch test की बात करें तो actually ये एक short form है torch test का अर्थ होता है toxoplasma, rubella, cytomegalovirus और herpes इन चार infections के बारे में torch test हमें जानकारी देता है अब सबसे समझने वाली बात ये है कि torch test infection नहीं दर्शाता है immunity दर्शाता है infection और immunity में क्या फर्क है जब हमारे शरीर में कोई infection होता है तो उसके खिलाफ शरीर के अंदर antibodies बनती है antibodies हमारे शरीर की रोग प्रतिरोदक शमता होती है और हमें infection से fight करने में को मदद करती है सबसे पहले शरीर में IgM नाम की antibodies तयार होती है और जैसे जैसे समय बढ़ता जाता है वैसे वैसे IgM antibodies का स्तर कम होता है और IgG नाम की antibodies बनना शुरू होती है torch test की यदि आपने report देखी होगी तो उसमें IgG और IgM इन antibodies का स्तर report में बताया जाता है जब यह antibodies positive आती है तो कई बार इसे गलत interpretation किया जाता है सोचा जाता है कि यह toxoplasma की यदि antibody positive है मतलब हमें toxoplasma infection है हकीकत यह है कि यह test में यदि आपका test में एक भी positive आ रहा है वो यह बता रहा है कि शरीर में रोग प्रतिरोधक्षमता है शरीर में antibodies है infection है कि नहीं केवल torch की report से हम यह ग्यात नहीं कर सकते जहां तक abortion और torch test का संबंध है तो यह एक misconception है एक myth है कि torch infections के against antibodies positive होने से शरीर में miscarriage होता है toxoplasma, rubella, herpes या cytomegalovirus यह चारों organisms miscarriage नहीं cause करते हैं गर्भपात से इनका कोई भी लेना देना नहीं है तो यदि किसी महिला का गर्भपात हुआ है उनके torch antibodies positive भी आ रहे हैं तो यह गर्भपात का कारण निश्चित ही नहीं है तो फिर किन conditions में torch test हमें कराना चाहिए और इसका actual usefulness क्या है clinical practice में torch test यदि हम देखे तो यदि sonography में बच्चे के अंदर किसी infection का अंदाजा लग रहा है वो भी 20 हफते वाली sonography में उस case में डॉक्टर कई बार cytomegalovirus या toxoplasma के antibodies टेस्ट कराना पसंद करते हैं क्योंकि यह जो infections हैं यह जब primary infections होते हैं इससे बच्चे को infection हो सकता है परन्तु यह infection आम तोर पे तीसरे चौथे महीने के बाद में होता है गर्भपात इसके कारण अधिकतर नहीं होता है दूसरी वोस्तिती यदि किसी महिला को गर्भावस्था के पहले तीन महीने में बुखार आता है रैशेस होते हैं उस case में भी torch test कराना अवश्चक होता है क्योंकि इन में से कुछ जो infections होते हैं उनके कारण इस तरह की समस्या बन सकती है परन्तु यदि आपके बार-बार miscarriage हो रहे हो या एक बार miscarriage हुआ हो तो ये ध्यान रखे कि torch test positive होना इसका कारण बिल्कुल नहीं है और torch test positive आने पर किसी भी तरह का treatment देने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि torch test जो है ये antibodies रोग प्रतिरोदक शमता दिखा रहा है infection नहीं दिखा रहा यदि कुछ खास antibodies जैसे कि IgM antibody positive है और साथ में avidity test भी infection की तरफ इशारा कर रहा है सिर्फ तभी आपको infection के treatment की आवशक्ता है अथवा आपको treatment की आवशक्ता बिलकुल नहीं है तो यदि आप torch test के बारे में और कुछ जानना चाहते हैं या आपका torch test positive है और आप इसके बारे में और जानकारी चाहते हैं तो हमें जरूर comment section में लिख दीजिए या फिर हमें email भेजिए आपके सवालों का जवाब देने में हमें बहुत ही प्रसनता होगी धन्यवाद